दो कोश्चन है हमारे पास हम पहले इसको शुरुवात कर रहे हैं तो फोर्स जब एक मीडियम में लग रहा है और फोर्स जब एर में लग रहा है आपके पास तो अब उनके बीच में क्या रिलेशन होगा अगर आपको कोश्चन आता है तो प्लीज वीडियो पॉस करके ट्राइ कीजिए तो फोर्स इन एर जो होतो हम जानते ही है वो क्या होता है हमारे पास 1 by 4 pi epsilon 0 q1 q2 over r square देख कोई भी मैंने q1 q2 charge ले लिए है और force in medium कितना होगा force in medium 1 by 4 pi epsilon q1 q2 over r square और मैं जानता हूँ कि epsilon जो की medium के लिए है वो हमारे पास relative permittivity के साथ कैसे relate करता है epsilon r equals to epsilon over epsilon 0 तो यहाँ पर मैं epsilon r epsilon 0 की value put कर सकता हूँ तो epsilon r epsilon 0 की value जो मैं यहाँ पर put करूँगा तो यह कितना बन जाएगा epsilon r और epsilon 0 इतना आ जाएगा तो देखिए 1 by 4 by epsilon 0 q1 q2 over r square यह किस की value आगी मेरे पास हाँ जी यह value आगी मेरे पास far की तो जो की आगी far by epsilon r तो epsilon r आगे नीचे तो f medium तो हमारे पास far by er होगा तो किसी भी medium का अगर बात करूँ मैं medium का आपके पास जो er होता है relative permeability होती है वो आपके बस greater than 1 होती है ठीक है वो चीज़ आपके बस greater than 1 होगी अगर वो greater than 1 होगी तो f medium will always be lesser than f medium will always be less than f air तो यहाँ पर हमारे पास relation बन गया है f medium is lesser than f air और metals के लिए er जो हमारे पास होगा वो infinite होगा ओके आगे चलते हैं इस question की तरफ इस question में आप हमारे पास हमारे पास metal sphere दे रखे हैं इनका charge क्यों है आप यह assume कर सकते हैं और उनके बीच में पहले उनको air में रखा गया और उनको medium में रखा गया तो कहता हूँ वो दोनों same आ रहे हैं तो पताईए कि उनके बीच में क्या relation रहा होगा r air और r medium के बीच में जो कि उनके बीच में f air और f medium दोनों बराबर आ गए on what condition f air is equal to f med for the distance suppression between both in air and medium तो आईए इसे find out करते हैं तो पहले तो उसने हमें relation दे रखा है कि f air is equal to f medium 1 by 4 pi epsilon 0 1 by 4 pi epsilon 0 क्यों 1 q2 over r square तो मैं दोनों चार्ज सेम ले देता हूँ for the sake of my easy calculation r square और f medium देख इसको r1 ले देता हूँ मैं क्योंकि दोनों के सो में आपके पास क्या अलग-अलग होगा separation और इधर मेरे पास आएगा 1 by 4 pi epsilon r epsilon 0 और q square over r2 r2 square हाँ ना तो यह r2 square आजेगा और r1 square इसके इसके अदर separation है और r2 separation है हमारे पास medium के अंदर तो यहां से कुछ values मैं काट सकता हूँ और मैं एक दिम result में पहुंचता हूँ कि मेरे पास कितना r है कि r2 over r1 square by er इतना आजाएगा इतना आजाएगा तो 2 मैं जानता हूँ कि 2 medium का था तो यहां से मैं relation निकाल सकता हूँ कि r medium आपके पास r medium by r1 जो की air का है वो मेरे पास 1 by under root er है 1 by under root er है तो यहां से simply जो r air का relation निकलेगा r medium से r air का relation जो r medium से निकलेगा वो मेरे पास कितना होगा root er into r medium तो जो separation होगा दोनों के बीच में air के मुकाबले medium के लिए तो air में हमारे पास separation कितना होगा जीए medium की separation के distance into जो उनका relative permeability है तो ऐसे हम इन दोनों को relate कर सकते हैं